क्या कोरोना 2021 में और भी ज्यादा खतरनाक होगा? शवों को कहां पर करना पड़ रहा है अंतिम संस्कार के लिए भी इंतजार। विवाह समारोह में क्यों हुई कोरोना की पूजा? महामारी से जुड़ी खबरों के लिए आप देखिए न्यूज़ टॉप 9 यमदूत कोरोना।
कोरोना से 2021 में भुखमरी फैल सकती है। विश्व खाद्य कार्यक्रम के निदेशक के मुताबिक महामारी के चलते दुनिया भुखमरी की कगार पर खड़ी है। ऐसे में वक्त रहते जरूरी कदम उठाने होंगे। निदेशक ने 2021 में कोरोना के और भयंकर होने की आशंका जताई है। दिल्ली में कोरोना से 24 घंटे में 111 मरीजों की मौत हो गई। इधर श्मशान घाटों पर अंतिम संस्कार के लिए 4 घंटे से ज्यादा का इंतजार करना पड़ रहा है। निगम बोध श्मशान घाट पर अंतिम संस्कार के लिए 104 प्लेटफॉर्म हैं, जिनमें 50% कोविड से होने वाली मौतों के लिए रिजर्व कर दिए गए हैं। नीति आयोग के मेंबर डॉक्टर वीके पॉल के मुताबिक कोरोना से ठीक हो चुके लोगों को भी दोबारा हो सकता है, ये बिल्कुल पक्की बात है। और कहा है कि प्रिकॉशन जारी रखें, अब भी देश की 80% आबादी को संक्रमण का खतरा है। दिल्ली में कोरोना के हफ्ते भर के आंकड़ों के मुताबिक 3 दिनों से रोजाना लगभग 1000 केस कम दर्ज किए जा रहे हैं। 19 नवंबर को 7,546 केस दर्ज किए गए थे, जबकि 20 नवंबर को 6,608 और 21 नवंबर को 5,879 केस सामने आए। यानी इन 3 दिनों में दिल्ली में सुधार दिख रहा है। कोरोना की रोकथाम के लिए मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। नेपाल बॉर्डर पर अब जांच के बाद ही भारत में एंट्री होगी। इंडो नेपाल सीमा पर डॉक्टर तैनात किए गए हैं। अब से भारतीय और नेपाली नागरिकों का कोरोना टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया है। मसूरी के 57 IAS trainee अफसरों को कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद एकेडमी को 48 घंटे के लिए सील कर दिया गया। प्रशासन ने एकेडमी को 5 कंटेनमेंट जोन में बांटा है, जहां अफसरों को आइसोलेट किया गया है। 3 दिसंबर तक ट्रेनिंग समेत सभी गतिविधियां ऑनलाइन होंगी। इंदौर शादी में गणेश जी के साथ coronavirus की भी पूजा हो रही है ताकि कोई विघ्न न आए। सिरपुर बाग में पूर्व पार्षद भगवती शर्मा के परिवार के घर बेटी दीक्षा की शादी थी। शादी जून में होनी थी, लेकिन कोरोना की वजह से देरी हुई। अमेरिका में कम्युनिटी स्प्रेड से कोरोना का बड़ा मामला सामने आया है। एक शादी समारोह में शामिल 177 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए। इनमें से 7 लोगों की मौत हो गई। शादी में सिर्फ 55 लोग ही शामिल हुए थे। अमेरिका में बिना लक्षण वाले मरीज वायरस फैला रहे हैं। US Centers for Disease Control and Prevention का दावा है कि क्रिसमस की छुट्टियों में हालात और बिगड़ने का डर है। पिछले 6 दिन में 10 लाख लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं। शनिवार को 1,95,000 नए केस सामने आए।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।